भारत सरकार ने 2030 तक देश के वाहन बेडे का 30 प्रतिशत विद्युती करण लक्ष प्राप्त करना निर्धारित किया है, जो परियावरन संरक्षन के लिए एक महत्वपून कड़ी साबित होगा. एन्टी एच, ईवी बैटरी एवं चार्जिंग स्टेशन उपकरणों के परीक्षन हेतू, देश के प्रमुख तीन शहरों, मुंबाई, कोलकाता और बैंगलूरू में अत्याधुनिक परीक्षन लिबारटरीज का निर्मान करने जा रहा है. इस कार्य हेतू, बैंगलूरू में प्रस्तावित अत्याधुनिक ईवी बैटरी परीक्षन प्रयोक्षाला स्थापित करने के लिए, एन्टी एच और आर आर एसल बैंगलूरू के बीच MOU का आदान प्रदान होगा. इसके अलावा, आज NTH पश्चिमी क्षेत्र मुंबई में, Electrical Domestic Appliance Laboratory और NTH पूर्वोत्तर क्षेत्र गुआहाटी में, Electrical Laboratory का भी शुभारंब हो रहा है. अब पूर्वोत्तर राजियों के Electrical Manufacturing Industry के व्यवसाईयों को परीक्षन कराने के लिए, देश के अन्य हिस्सों में जाने की आवशक्ता नहीं होगी. नई सोच, नई कदम और नई उर्जा से, राश्ट्रिय परीक्षन शाला NTH एक विक्सित और आत्म निर्भर भारत के संकल्प को पूरा करने में अपनी एहम भूमिका निभा रहा है.